बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए बकरीद स्पेशल में bihari kabab बनाने की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी ये बनते हैं और बनाना इसको बहुत ही आसान है। सिंपल से घर के मसालों के साथ हम इसको तैयार करेंगे, जो कि है ऑथेंटिक तरीका। तो वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट कर लेते हैं इस मज़ेदार सी रेसिपी को। Bihari kabab बनाने के लिए मैंने एक किलो बोनलेस गोश्त ले लिया था, जिसके मैंने बारीक बारीक पसंदे निकाल लिए हैं। तो देखें कुछ इस तरह से बिल्कुल बारीक पसंदे मैंने बना के तैयार किए हैं। इसको हैमर की मदद से हल्का सा फ्लैटन भी कर लिया है। तो बिल्कुल एक ही तरह के मैंने पसंदे पतले पतले बना के तैयार किए हैं। तो देखें इस गोश्त के अंदर बिल्कुल भी पानी मौजूद नहीं है, बिल्कुल पैड ड्राई किए हुए ये पसंदे हमारे हैं। अब हम इसको मैरिनेट करेंगे। मैरिनेशन के लिए मैं डाल रही हूँ इसमें एक बड़े साइज़ की प्याज, जिसको मैंने ब्लेंडर में थोड़ा सा पानी डाल के ब्लेंड कर लिया था। अब साथ ही हम डाल देंगे इसमें सरसों का तेल, जो कि जाएगा एक तिहाई कप। अब मैं इसमें शामिल करूँगी अदरक का पेस्ट, जो कि जाएगा वन टेबल स्पून। थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में इसमें अदरक जाती है। अब मैं साथ ही इसमें डाल रही हूँ लहसुन का पेस्ट भी, जो कि मैंने हाफ़ टी स्पून डाला है। यूजुअली इसमें लहसुन का पेस्ट नहीं जाता है, लेकिन मैंने इसमें शामिल कर दिया है। अब इसमें जाएगा नमक हस्ब ज़रूरत, मैंने डाला है वन टीस्पून। सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हम और तकरीबन इसको दस मिनट के लिए हम मिलेंगे तमाम चीज़ों के साथ। आप चाहें तो तेल का इस्तेमाल आप बाद में कर सकते हैं, लेकिन मैंने अभी डाल दिया है। इसको पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे, जब तक कर लेते हैं नेक्स्ट स्टेप। नेक्स्ट स्टेप में हम एक पाउडर बनाएंगे। तो पाउडर बनाने के लिए मैंने जायफल ले ली है, जवतरी ले ली है और कबाब चीनी ली है दस से बारह अदद। इसका हम पाउडर बना लेंगे। तो काली मिर्चों जैसी होती है ये कबाब चीनी, जिसका स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है। इससे बहुत ही जायकेदार kabab बनेंगे। ये शामिल कर देते हैं हम ये पाउडर। और साथ ही अब हम डालेंगे कुछ इसमें आगे के मसाले भी, जिसके अंदर काली मिर्च का पाउडर जाएगा हाफ़ टी स्पून। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे होममेड गरम मसाला पाउडर, जो कि जाएगा वन टीस्पून। साथ ही हम इसके अंदर डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर, जो कि जाएगा वन टेबल स्पून। मिर्चें कम या ज़्यादा टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। ये कश्मीरी लाल मिर्चें हैं। इसी के साथ मैं डाल रही हूँ तली हुई प्याज का पाउडर, जो कि मैंने वन टेबल स्पून डाला है। तो ये थे कुछ मसाले जो कि मैंने डाल दिए हैं इसके अंदर। इसको डाल के अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट के लिए इसको मिक्स करने के बाद हम इसको कवर करके छोड़ देंगे दो से तीन घंटे के लिए, ताकि इसमें अच्छी से मैरिनेशन हो जाए। तो कर देते हैं इसको कवर और चेक करेंगे हम इसको दो घंटे के बाद। तो तमाम मसाले डालने के बाद गोश्त को मैंने दो घंटे के लिए मैरिनेट कर लिया है। अब कर रहे हैं हम नेक्स्ट स्टेप। नेक्स्ट स्टेप में हम पपीते का पेस्ट लगाएंगे। तो ये दो टेबल स्पून पपीते का पेस्ट ले लिया है मैंने, जो कि मैंने इसमें शामिल कर दिया है। पपीते का पेस्ट मैं तकरीबन एक घंटे पहले इसलिए डाल रही हूँ ताकि इसमें गलावट हो सके। अगर हम पपीते का पेस्ट पहले ही लगा देते शुरू में ही, क्योंकि दो घंटे पहले मैंने मसाला लगा के इसको छोड़ा था, तो बहुत ज़्यादा गलावट हो जाती। जब हम इसको सीख पे लगाते तो वो ठहरते नहीं। तो मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। कर देते हैं कवर। एक घंटे के बाद हम इसका आगे का स्टेप करेंगे।
अब तकरीबन एक से डेढ़ घंटा गुजर चुका है पपीते का पेस्ट डाले हुए, इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब मैं यहाँ आपको आपको लोगों को टिप दे देती हूँ। देखिए बिल्कुल ये मसाला बिल्कुल अच्छे से लिपटा हुआ है। अगर आपको लगता है कि इसमें हल्का सा पानी मॉइस्ट मौजूद है तो थोड़ा सा चने का पाउडर आप डाल सकते हैं, जो कि ऑप्शनल है। अब यहाँ पे हम लगाएंगे इसको सीखों पे। तो ये देखें मेरे पास चपटी वाली सीखें हैं जिसके अंदर मैं इसको जिग-जैग करते हुए पिरो दूँगी। तो देखें एक हम लेंगे पसंदे को, इस तरह से जिग-जैग करेंगे, डालते जाएंगे और इसी तरह से हम बाकी के तमाम को भी ना पिरोते चले जाएंगे। तो देखें मैंने यहाँ पे इस तरह से सीख बना के तैयार कर ली है और इसी तरह से ना हम बाकी की तमाम सीखों को भी बना के तैयार कर लेंगे। तो देखें एक किलो गोश्त के अंदर ढेर सारी सीखें हमारी बन के तैयार हो चुकी हैं। बाहर काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होती हैं, जो कि घर में आप बआसानी बकरीद वगैरह पे बना के एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम इनको कर लेते हैं ग्रिल। ग्रिल करने के लिए मैंने बारबेक्यू के लिए एक अंगीठी बना के तैयार कर ली थी, जिसके ऊपर हम एक एक करके सीखों को रखेंगे और इसको हम करेंगे ग्रिल और अलट पलट करते हुए हमने इसको सेकना है। तो आप लोग मेरी इस bihari kabab की रेसिपी को भी कहाँ कहाँ से वॉच करें हैं, अपनी प्रेफरेंस ज़रूर दीजिए कमेंट सेक्शन में। तो देखें हम करते जा रहे हैं अब इसको अलट पलट और देखें हल्का हल्का सा इसमें मार्क आना स्टार्ट हो चुका है। जैसे जैसे हीट आती जाएगी ये पकते चले जाएंगे। बहुत ही ध्यान से आपने इसको सेकना होता है अलट पलट करते हुए। तो अगर ये रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी है तो उसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। तो देखें ये खूबसूरत से कलर में हमारे kabab होते जा रहे हैं बारबेक्यू और जैसे ही इसमें कलर आ गया है हल्का सा, तो अब हम इसके ऊपर लगाएंगे हल्का सा घी। तो ब्रश की मदद से हल्का हल्का सा इसके ऊपर मैं घी लगा रही हूँ और बस हम इसको थोड़ा सा और सेकेंगे। बहुत ज़्यादा इसको ओवर आपने नहीं सेकना होता है, वरना तो ये ड्राई हो जाते हैं। तो बस एक तरफ से मैंने घी लगा लिया है, थोड़ी सी देर के लिए इसको मैंने सेक लिया है। अब हम दूसरी तरफ पलटने के बाद इसको फिर दोबारा से घी लगा के सेक लेंगे। तो देखें बासानी हमारे ये सीख kabab बन के तैयार हो चुके हैं। इसको आप सर्व कीजिए चटनी के साथ, पूरी पराठे के साथ। बहुत ही लजीज रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को और इसका feedback ज़रूर दीजिए। और ये देखें इसका लुक खूबसूरत से, मज़ेदार से, बिल्कुल गले हुए ये हमारे kabab बन के तैयार हो चुके हैं, जिसको हम डिश आउट कर रहे हैं। तो ये थी मेरी आज की रेसिपी bihari kabab की। बहुत ही टेस्टी ये बने थे। आप लोग भी इस रेसिपी को बनाइएगा, इसी तरह से बनाइएगा। और बहुत सी जगह पे इसमें खसखस भी लगाई जाती है, लेकिन ये जो मैंने बनाया है ये बिल्कुल रियल और ऑथेंटिक रेसिपी है जो कि आप लोगों के साथ शेयर की है। और ये देखें इसका लुक बहुत ही गले हुए और ज़बरदस्त से ये हमारे kabab बन के तैयार हुए हैं। रेसिपी को बनाइए और इसको एंजॉय कीजिए। नेक्स्ट रेसिपी वीडियो तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।